सरपंच चुनने में बहुत बड़ी मुश्किनों का सामना सरपंचों को करना पड़ेगा क्योंकि सरपंच चुनने की परकिरिया को पूरा का पूरा बदल दिया है जी हां ऐसी खबर के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और हमारी वीडियो को लाइक शेयर कीजिए ताकि सभी को नई खबर पता चल सके कि आने वाला जो समय है उसमें सरपंच चुनने की परकिरिया को पूरा का पूरा बदल दिया गया है और इस परकिरिया ये पहले वाली परकिरिया से बिलकुल अलग है और ये बहुत जादा डिजटल हो गई है और पहले वाली बिलकुल इस से अलग थी और वो असान भी थी पर अब जो है इस परकिरिया के अंदर दूसरा ही बहुत बड़े-बड़े बदलाव कर दिये गए है जो मैं वीडियो के अंदर बताऊंगी तो वीडियो को पूरा देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए हर्याना पंचायत चुनाओं में बहुत बड़े-बड़े बदलाव कर दिये गए है पंचायत चुनाओं के दुरान एवियम मशीन में गड़बडी को लेकर तरह-तरह की शिकायते सामने आती रही है बूत के कुल मतों से अधिक मतदान एवियम नेताओं की गाड़े में पाये जाना ये बहुत बड़े अब दिक्कते आ रही है और इस जैसी घटनाएं लगातार सुर्क्यों में बनी रहती है इन सब के बीच पहली बार पंचायती राज संस्थाओं के छटे आम चुनाओं पंचायत समीती सदस्य चुनने के लिए हर्याना के अंदर भी अब एवियम मशीनों को लगाया जाएगा पंचायत समीती सदस्य चुनने के लिए भी हर्याना काम मत दाता इवियम का परियोग करेगा अभी तक सरपंच और जिला परिशद की वोटिंग इलेक्ट्रोनिक वोटिंग मशीन से करवाई जाती थी पर अब ऐसा नहीं होगा अब इनमें बदलाव कर दिये गए है अब पहली बार पंचायत समीती चुनाओ में इवियम मशीने इस्तेमाल होगी वर्ष 2016 में हुए पंचायत चुनाओ में रिवाडी और पंचकुला में जिला परिशद सरपंच पंच और पंचायत समीती सदस्य चुनने के लिए इवियम मशीनों के बटन दबाए गए थे अब आम चुनाव में वोटर, जिला परिशद, पंचायत समिती और सरपंच चुनने के लिए इलेक्ट्रोनिक वोटिंग मशीनों का परियोग होगा, इनके महदम से वोट डलेंगे और इसके इलावा जो 20 अपरेल को सुनवाई होनी है, ओड इवन अरक्षन को लेकर हाई कोर्ट में 20 अपरेल को मामले के सुनवाई होनी है, इस दिन सरकार ओड इवन अरक्षन में अपना पक्स रखेगी क्योंकि महिलाव ने ओड रिजर्वेशन को, रिजर्वेशन को यह कहकर चुनोती दे दी थी कि उन्हें इवन कटेगरी में चुनाव लड़ने से वन्चित नहीं किया जा सकता, याचिका में कहा गया है कि ओड नमबर या ओपन कटेगरी जो ओपन कटेगरी है उसमें महिलाओं को चुनाव लड़ने से रोका नहीं जा सकता इसके साथ ही हाई कोट से अपील की गई है कि सरकार के इस फैसले पर रोक लगाई जाए नई EVM से होगा मतदान और निर्वाचन आयोग इस बार चुनाव नई EVM मशीनों से करवाएगा और इसकी लिए जो मशीने हैं वो बैंगलूर से इलेक्ट्रोनिक वोटिंग मशीने खरीदी जाएंगी और बताया जा रहा है कि आयोग जल्द से जल्द नई इलेक्ट्रोनिक वोटिंग मशीने मिलने वाली आयोग को और चुनाव के कागज बत्र पोलिंग पार्टियों समेत अधिकारियों को चाहिए कि वो गलेक्ट कर ले और निर्वाचन अधिकारी पिछले महीने चंडिगर से ये ले आए हैं और कितनी इवियम चाहिए पूछा आयोग ने राजय निर्वाचन आयोग ने रहतक समेत परदेश के सभी जिला निर्वाचन अधिकारी कारियालों को पूछ लिया है उनको पत्र लिखर पूछा है कि पंचायत समीती की वोटिंग इस बार इवियम से करवानी तै हुई है ऐसे में अधिकारी यह बताएं कि उनके पास कितनी इलेक्ट्रोनिक वोटिंग मशीन की जरूरत है आयोग को सरपंच और जिला परिशद जिहां सरपंच और जिला परिशद चुनाव के लिए कितनी इम चाहिए ये बतानी होगी और उसका तो पता है क्योंकि कई साल से ये चुनाव इलेक्ट्रोनिक वोटिंग मशीन से करवाय जा रहे हैं पंचायत विभाग के मताबिक इस बार चुनाव के लिए 900 के करीब बूथ बनाए जाएंगे ऐसे में 2700 अतिरिक इवियम की अवश्यक्ता और पड़ेगी जी हाँ 900 के करीब जो बूथ बनेंगे उनमें 2700 अलग से इवियम मशीनों की जरूरत पड़ेगी ये थे बहुत बड़े बदलाओ और अब की बार जो मतदाता है उनको और भी ज़्यादा सावधान होने की जरूरत है क्योंकि अब की बार इलेक्ट्रोनिक वोटिंग मशीन यूज होंगी ये थे बहुत बड़े बदलाओ और इन सभी वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को शेर कीजिए ताकि हर किसी को नई खबर पता चल सके वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद